नहीं है इतनी, बहुत ज़्यादा इजी है।
जैसे हमने रेस पुश करी है इसकी, सो ये देखिए डाउन शिफ्ट हो गया एंड अब आवाज़ सुनिए कितनी अच्छी आपको स्पोर्टी सी आवाज़ इसमें देखने को मिल जाएगी। एंड सस्पेंशन भी अगर आप देखेंगे अच्छे सस्पेंशन इन्होंने यूज़ करे हैं ना इसमें, जो सिटी वाइज भी एंड ऑफ रोडिंग वाइज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेंगे।
एग्जैक्टली।
जैसे हम 90 पे चल रहे हैं, थार जो है ना वो पूरी हिलने लग जाती है, बट ये जो है बिल्कुल स्टेबल चल रही है, इसमें आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी उस चीज़ में।
ये लो।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट इस चैनल का sechit Sahotra और बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। सो हम खड़े हैं पीछे मारुति का आप शोरूम देख रहे होंगे, नेक्स्ट वाले शोरूम के अंदर खड़े हैं। शोरूम की डिटेल्स मैं सारी आपको नीचे दे दूंगा।
हाँ सर, मैं जा रहा हूँ 2 मिनट।
सो ये हैं हमारे इरशाद सर। सो इरशाद ज़रा हेलो बोल दीजिए।
हेलो हाय।
<laughs> सो ये इरशाद सर हैं। सो ये आपको पूरा अगर आप कहीं भी कार अगर सुजुकी की लेना चाहें सो ये आपको पूरा असिस्ट कर देंगे, क्या कुछ कैसी डील्स वगैरह हैं, ऑफर्स वगैरह हैं। सो अभी हम jimny का करेंगे पूरा इसका ड्राइविंग रिव्यू, because मैंने अभी तक नहीं करा था कंप्लीट रिव्यू, दोनों वेरिएंट्स का मैंने कर दिया था। ड्राइविंग करके देखते हैं क्या कुछ कैसे रहता है। सो आइए करते हैं फटाफट से वीडियो शुरू। चैनल पर नए सो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
सो ये है jimny का अल्फ़ा वाला ऑटोमेटिक वेरिएंट। दो ही वेरिएंट इसमें आपको मिलते हैं, base and top variant. So ये है इसका top of the line variant, alpha जिसको ये कहते हैं। दो इसमें आपको ऑप्शन मिल जाते हैं मैनुअल के एंड ऑटोमेटिक के। 5 गियर मैनुअल ट्रांसमिशन आता है, प्लस आपका 5 गियर आता है ऑटोमेटिक में। सो आज है हमारे पास ऑटोमेटिक वाला वेरिएंट। इसको हम करेंगे पूरा इसके ड्राइविंग इंप्रेशंस की बात कि क्या कुछ कैसे रहता है। सो मैं अपने फर्स्ट इंप्रेशंस जो बताऊँ, सो देखिए कार जो है स्पेशियस लग रही है, अंदर से बैठ के अच्छा लग रहा है कार में। बाहर से जितनी ही छोटी लगती है अंदर से उतनी ही छोटी आपको फील नहीं होगी। थोड़ा सा बॉक्सी बॉक्सी सा फील है, बट वैसे बढ़िया सा सिस्टम लग रहा है। स्टीयरिंग व्हील वगैरह अगर आप देखेंगे, वैसे तो इसमें बहुत एक्सेसरीज आती हैं, बट आपको लेदर ऐप पूरा ये स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है कंपनी से ही।
कोई एक 10 कर ला, मैं एक 20 किया
सो जैसे मैं अभी ऑटोमेटिक वाला वेरिएंट चला रहा हूँ, इसके अंदर आपको पेडल शिफ्टर्स नहीं देखने को मिलते।
20 एक्सचेंज वगैरह कर दूंगा।
एंड ये जैसे कि थोड़ी सी रॉ सी कार इन्होंने बनाई है, ऑफ रोडिंग व्हीकल इन्होंने प्रॉपरली बनाया है ये 4x4 के साथ, तो इसमें पेडल शिफ्टर्स वगैरह जैसी बहुत ही ज़्यादा अगर आप एक्सपेक्ट करेंगे कि वो सब मॉडर्न चीज़ें होंगी, सो वो आपको नहीं देखने को मिलेंगी।
10 को लो। हाँ ठीक है, हाँ हाँ अपना 5-5 कर हाँ बकायदा बुक हो रही है।
आपको इनिशियल अपने इंप्रेशंस बताऊं कार चला के। सो कार जो है आपको अगर थार आपने चलाई है ना, सो आप फ़र्क बिल्कुल बता सकते हैं कि क्या कुछ फ़र्क आपको मिलेगा, because ये कार ना काफ़ी लाइट वेट लग रही है, उससे हैंडल करने में जैसे हम सिटी ट्रैफिक के अंदर ही चला रहे हैं सो बड़ा ही ईजी से रहता है। जैसे इरशाद सर भी बता रहे होंगे कि कस्टमर्स के कैसे रिव्यू हैं अभी तक इसका।
रिव्यूज बहुत अच्छे हैं। First of all because of Thar as comparatively Jimny जब वो ड्राइव कर रहे हैं, ये सेट बहुत लाइट व्हीकल है, बहुत प्यारा है, छोटा लुक वाइज मैक्सिमम व्यूज हैं कि छोटी व्हीकल है, बट इंटरनल जो स्पेस है, कंफर्ट है, ड्राइव जो स्मूथनेस है वो बहुत अच्छी है।
जी। बिल्कुल जी।
फर्स्ट मैं एक बात और कहना चाहूँगा, इसमें वो टेस्ट है जो कस्टमर फाइंड आउट करता था जीप में जाकर, वो पुरानी जीप में जो कस्टमर वो फाइंड आउट करता था, वो चीज़ ढूंढता था, वो सारी चीज़ें इसमें मिलेंगी आपको जो new jimny आई है।
जी जी जी, जो पुरानी आती थी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। ये
ये आप टॉप मॉडल अल्फा ड्राइव कर रहे हैं।
जी प्लस इसमें ना अगर आप जैसे आप बता रहे हो कि पुराने वाले की चीज़ें यूज़ करिए, सो देखिए स्पीडोमीटर भी काफ़ी रॉ सा रखा है इन्होंने, ताकि वो जो टच है ना वो रहे कार के अंदर। बाकी इंजन जो है वो भी मुझे तो पावरफुल लग रहा है, जैसे हम रेस देते हैं सो एकदम से पीछे पुश करता है। बट ये ओवरऑल मुझे अगर देखा जाए ना, स्टीयरिंग व्हील भी इसका लाइट लग रहा है, कुछ इतना हैवी नहीं लग रहा है एज़ कम्पेयर टू थार। मैं थार की बार बार बात कर रहा हूँ because लोग उसी से कंपेयर करते हैं सबसे पहले इसको, है ना, क्योंकि ये भी ऑफ रोडिंग व्हीकल है, वो भी ऑफ रोडिंग व्हीकल है।
एग्जैक्टली
बट ये कहीं ना कहीं मैंने देखा वीडियोस में ये थार से भी अच्छी चल रही है, है ना लोग, क्योंकि
राइट। थार से बहुत ज़्यादा फाफा बेटर है।
बिल्कुल, क्योंकि ये लाइट वेट है एक तो।
एग्जैक्टली, लाइट वेट है, इजी टू हैंडल है और इतनी कोई बल्कि नहीं है कि हमें ना ज़्यादा लाइक से कि एफर्ट करने पड़ रहे हैं कि अपने राइट साइड और लेफ्ट साइड देखने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है इसमें, बहुत ज़्यादा ईजी है।
हाँ और बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जैसे हमने रेस पुश करी है इसकी, सो ये देखिए डाउन शिफ्ट हो गया ना। अब आवाज़ सुनिए कितनी अच्छी आपको स्पोर्टी सी आवाज़ इसमें देखने को मिल जाएगी। एंड सस्पेंशन भी अगर आप देखेंगे अच्छे सस्पेंशन इन्होंने यूज़ करे हैं ना इसमें, जो सिटी वाइज भी एंड ऑफ रोडिंग वाइज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेंगे।
एग्जैक्टली
जैसे हम 90 पे चल रहे हैं, थार जो है ना वो पूरी हिलने लग जाती है, बट ये जो है बिल्कुल स्टेबल चल रही है, इसमें आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी उस चीज़ में, है ना। सो ये देखिए, मैं इसलिए ना इरशाद सर को इसलिए साथ में लेके आया because यार मैं तो अभी चलो पहली बार चला रहा हूँ इस कार को, बट जो लोग चला रहे हैं, इरशाद सर तो ऑलमोस्ट डेली चलाते होंगे, सो उनके लिए तो यार ये ज़्यादा वो एक्सपीरियंस वाली चीज़ है ना कि वो बड़े आराम से बता सकते हैं कार में क्या क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं।
एग्जैक्टली।
बाकी सर इसकी एवरेज लोग कितनी ले रहे हैं?
फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए एवरेज की बात करते हैं हम। अगर आप jimny में आ गए ना तो एवरेज तो आप ये कहिए कि यार मेरे को jimny चाहिए, एवरेज गई एक साइड, because of Jimny जो लवर्स हैं उसके लिए एवरेज मायने नहीं रखता।
हाँ जी। <laughs> बिल्कुल। हाँ जी,
First of all.
सही बात है।
Second thing is company इसकी 1.5 लीटर इंजन के साथ आपको जो माइलेज कोट कर रही है वो कर रही है नियर अबाउट 20, बट कस्टमर फीडबैक है कि अप्रॉक्स इसकी जो माइलेज इन the city आएगी या आ रही है 15 15 16 15 16 इजीली आप लेंगे इसे।
ठीक है,
और कहीं हम अगर हम 4x4 use कर लें इसका तो वो और थोड़ी थोड़ी लोएस्ट हो जाएगी।
ठीक है, हाँ जी, ठीक है। बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर 15-16 इस कार की आ रही है तो यार पेट्रोल में और आपको क्या चाहिए, थार पेट्रोल तो बिल्कुल ही नहीं देती एवरेज,
एग्जैक्टली। <laughs> इस बजट में, इस प्राइस में अगर आपको 15 की माइलेज मिल रही है तो और क्या फाइंड आउट कर रहे हैं हम इससे बेटर।
है ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। प्लस आपको ये 4x4 car मिल जाती है, सो और आपको ये तो और भी अच्छी चीज़ है।
और फर्स्ट ऑफ ऑल एक और बात कहना चाहूँगा, जैसे हम थार में जाते हैं, थार में हम जाते हैं वहाँ पे ना आपको ऑप्शन मिलता है कि अगर आप तो आपको 4x2 ही लेना पड़ेगा या 4x4 लेना पड़ेगा।
जी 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 सर, बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ पर हम आपको जो प्रोवाइड दे रहे हैं, हम जो आपको दे रहे हैं ऑल ग्रिप दे रहे हैं। ऑल ग्रिप मीन्स है कि एक ही कार में आप 4x2 and 4x4 दोनों यूज़ कर सकते हैं।
दोनों यूज़ कर सकें। ठीक है, तो मतलब आपको यार ऑप्शन इन्होंने रखा ही नहीं है। एंड प्राइस भी देखा जाए, मतलब प्राइस को लोग क्रिटिसाइज तो नहीं कर रहे कि थोड़ा ज़्यादा रख दिया या कुछ?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल प्राइस के लिए तो कस्टमर सेट से कि हाँ ठीक है, हम भी इतनी एक्सेप्टेशन कर रहे थे कि यही प्राइस आएगा।
बिल्कुल, because यार कंपनी वालों का भी अब हाथ टाइट है, BS6 phase 2 वगैरह इतना कुछ आ चुका है।
देखो यार, डे बाय डे आप देख रहे हैं रॉ मटेरियल का जो प्राइस है हाइक होता जा रहा है, डॉलर कहाँ जा रहा है, स्टील की कॉस्ट कैसे इंक्रीज हो रही है, तो वो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ों के लिए ना मतलब मायने रखती है।
बिल्कुल बिल्कुल
मतलब वो सबसे मोस्ट थिंग्स है जिससे ये गाड़ी बिल्ड होती है, तो वही जब थोड़ी सी कॉस्टली बेयर हो रही है हमें, तो उसी के अकॉर्डिंगली इसका प्राइस आया।
बिल्कुल
बट मारुति ने हमेशा हमेशा डे वन से, जब से मारुति इंडिया में आई है या आज की डेट में हम बात करें, तो वो हमारी पॉकेट के अकॉर्डिंगली वर्क करती है कि जो कार आपके मतलब कस्टमर की पॉकेट को अलाउ कर जाए, तो उसको मद्देनजर रखते हुए या उसको देखते हुए मारुति ने ये बिल्ड करी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। एंड बाकी अगर मैं एक और चीज़ पूछना चाहता सर, जैसे मेरी वीडियोस अब मैं इतनी करता हूँ आपके साथ, सो अगर कोई मेरा रेफरेंस देके आ रहा है तो उसको क्या कुछ फ़ायदा मिलेगा कि हाँ सेचित की वीडियोस?
देखो एग्जैक्टली अगर कोई आपका नाम लेकर आता है तो हम स्पेशली आपको कॉल करके बुलाएंगे और आपको दिखाएंगे कि हमने आपके जो आपके थ्रू आया उसको हमने क्या डील दिया और नॉर्मल कस्टमर क्या लेकर गया।
<laughs> ठीक है सर, तो वो मैं ज़रूर वेट करूँगा सर के कॉल की, because यार देखो मैं इतनी वीडियोस कर चुका हूँ यहाँ पे, क्योंकि हर बंदा ना ये नहीं बताता कि हाँ मैं इसके थ्रू मुझे नंबर मिला या कुछ।
एग्जैक्टली नहीं, एग्जैक्टली कभी कोई कस्टमर ना बताता नहीं, वो तो बहुत ही रेयर चांस होता है कि वो बता देता है।
बिल्कुल जी जी जी। सो बाकी अगर आप भी चंडीगढ़ से हैं या चंडीगढ़ के आसपास से भी हैं, नेक्सा का शोरूम है ये, सो नीचे आपको पूरी Showroom Details मिल जाएगी, जो भी बेस्ट डील्स होगी इरशाद सर ने प्रॉमिस करा है, सो वो आपको ज़रूर मिल जाएगी।
एग्जैक्टली
सो बाकी अब back to this car. So Jimny जैसे हम अभी चला रहे हैं, मैं थोड़े पोर्ट होल्स वगैरह में भी लेके गया। सो ये देखो इसकी सस्पेंशन जो है ना थोड़ी सी स्टिफ साइड पे है, बट वो इन्होंने इसलिए रखी है ताकि ऑफ रोडिंग में भी ये कार जो है वो हेल्प करे। अब जैसे लोग जो हैं इसके यार बाकी आफ्टर मार्केट किट्स वगैरह भी बहुत आ रही है, एंड सुजुकी अपने आप भी काफ़ी एक्सेसरीज दे रही है। जैसे मैंने 2 दिन एक्सेसरी देखी जो सुजुकी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रही है, साइड में वो ग्रे सी वो लिख जाती है।
इसमें साइड मोल्डिंग आती है, रेन वाइजर आता है, इसकी ना पीछे बैक एक गार्निश आ रही है जो कि बहुत ही प्यारी है, बहुत ही अच्छी है, जो गाड़ी की लुक को ना इन्हांस कर देती है और इम्प्रूव कर देती है।
हाँ अच्छा ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल
तो jimny की आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी एसेसरीज आने वाली है, तो I am sure customer are waiting कि यार वो एसेसरीज जितनी जल्दी हो सके आए और हम अपनी कार पर लगवाएं।
ठीक है बिल्कुल। सो ये था कुछ इसका पूरा ड्राइविंग का रिव्यू। सो यार मैं बताऊं, मुझे तो ऐसी कार बिल्कुल अच्छी लगती है जिनका हुड जो है वो विजिबल होता है, थोड़ी ना SUV वाली फील आती है, सो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी ये रहा कुछ इसका नेक्सा का शोरूम, यहाँ पे ऐसा कुछ आपको दिखेगा। यहाँ पे पार्किंग पूरी इसकी बेसमेंट में, यहाँ पे आके आप चेकआउट कर सकते हैं सुजुकी की कोई भी कार जो भी आपको पसंद हो। सो वहाँ से थोड़ा सा ट्रैफिक आ रहा है, सो अब जैसे हम खड़े हैं। बाकी ऑटोमेटिक गियर शिफ्ट की अगर मैं बात करूँ, अच्छा खासा इसकी स्मूथ गियर शिफ्टिंग है। जैसे मैंने रेस भी बीच में दबाई थी, एकदम से अगर हम हैवी थ्रोटल भी करते हैं सो तब भी ना एकदम से एक डाउन शिफ्ट होता है। सो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आपको बिल्कुल एफर्टलेस वो चीज़ लगेगी।
बाकी यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसका पूरा मैंने इन डिटेल जो है वो भी रिव्यू करा था, सो अगर आप वो देखना चाहें तो वो भी ऊपर आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
रीडिंग बस एक बार नोट कर लेना यार, सब में 10-10 Kilometre.
Thank you so much for watching. Do subscribe the channel and hit the bell icon ताकि आपको जल्दी जल्दी नए से नए अपडेट मिलते रहें। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।